नमस्कार, मैं पूनम त्रिवेदी, अनुदेशक, राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थान, अलीगंज, लखनऊ। आज मैं आप लोगों को व्यवसाय TURNER के विषय सैद्धांतिक की पाठ्यचर्या में अंकित प्रसंग, कटिंग स्पीड, फीड तथा डेप्थ ऑफ कट पर प्रशिक्षण प्रदान करूँगी। एक अच्छे कारीगर को मशीन पर कार्य करते समय उसकी कटिंग स्पीड तथा फीड का ज्ञान होना बहुत ही आवश्यक है। अगर कारीगर को मशीन की कटिंग स्पीड और फीड नहीं पता होगी तो वह सही से कार्य नहीं कर पाएगा तथा टूल की धार बार बार ख़राब होगी। इसलिए टूल की धार को अधिक समय तक बनी रहे तथा ऑपरेशन में कोई भी परेशानी ना आए, दिक्कत ना आए और ऑपरेशन कटिंग ऑपरेशन कंटिन्यूअसली हो सके, इस वजह से हमें कटिंग स्पीड और फीड का ध्यान होना बहुत ही आवश्यक है। रफ टर्निंग में फीड की मात्रा को अधिक तथा फिनिश टर्निंग में फीड की मात्रा को कम रखा जाता है। यदि कट की गहराई अधिक हो तो फीड, यदि कट की गहराई अधिक हो तो फीड की दर को कम कर दिया जाता है, क्योंकि कट की गहराई फीड तथा स्पीड दोनों पर बहुत ही अधिक प्रभाव डालती है। जैसे कि ये जॉब घूम रहा है, इस पे हम देख सकते हैं कि अगर इसकी, इस घूमते हुए जॉब की हमें कटिंग स्पीड और फीड नहीं पता होगी, अगर हम इसकी सही स्पीड पे इसको नहीं चलाएंगे तो कटिंग ऑपरेशन सही से नहीं होगा, टूल की धार बार बार ख़राब होगी। इस वजह से कटिंग स्पीड और फीड का ज्ञान होना बहुत ही आवश्यक है। कटिंग स्पीड लेथ मशीन पर कटिंग टूल, लेथ मशीन पर कार्य करते समय कटिंग टूल के जॉब के स्पर्श करने के बाद जितनी परिधीय दूरी वह तय करता है, एक मिनट में जितनी परिधीय दूरी तय करता है उसे हम कटिंग स्पीड कहते हैं। लेथ मशीन के कटिंग टूल के कटिंग एज के द्वारा घूमती हुई जॉब की परिधीय सतह से एक मिनट में जितनी धातु काटी जाती है। ये जॉब घूम रहा है, आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये चक में जॉब बंधा हुआ है और इस घूमते हुए जॉब के पर तो कटिंग टूल के द्वारा एक मिनट में जितनी धातु काटी जाती है उसे हम कटिंग स्पीड कहते हैं। कार्बाइड टिप के लिए कटिंग स्पीड फीड कटिंग स्पीड तीन से चार गुना अधिक रखी जाती है, जबकि high speed high speed steel और हाई कार्बन स्टील की अपेक्षा कार्बाइड टूल की कटिंग स्पीड ज़्यादा होती है, तीन से चार गुना अधिक रखी जाती है। कटिंग स्पीड को ज्ञात करने का सूत्र है, मीट्रिक प्रणाली में कटिंग स्पीड ज्ञात करने के लिए हम फॉर्मूला लगाते हैं pi D N upon one thousand, जहाँ पर डी जॉब का व्यास है, एन आर पी एम है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात होती है। तो अगर मीट्रिक प्रणाली में कटिंग स्पीड ज्ञात करना है हमें तो pi D N upon thousand metre प्रति मिनट, इसकी यूनिट होती है मीटर प्रति मिनट। ये मीट्रिक प्रणाली में है। अगर ब्रिटिश प्रणाली में कटिंग स्पीड ज्ञात करना हो, इसके लिए फॉर्मूला है pi D N upon twelve foot प्रति मिनट। इसकी यूनिट फुट प्रति मिनट होती है और मीट्रिक में मीटर प्रति मिनट। मीट्रिक प्रणाली के लिए ये फॉर्मूला है और ब्रिटिश प्रणाली के लिए ये pi D N upon thousand and pi D N upon twelve. Cutting speed की गणना हम किस प्रकार करते हैं? 40 मिलीमीटर व्यास के जॉब के लिए कटिंग स्पीड ज्ञात कीजिए, जबकि स्पिंडल 700 चक्कर प्रति मिनट की गति से घूम रहा है। स्पिंडल का आरपीएम दे दिया गया है 700 चक्कर प्रति मिनट। डायामीटर यानी कि जॉब का व्यास है 40 मिलीमीटर। तो हम फॉर्मूला लगाएँगे कटिंग स्पीड का। मीट्रिक में फॉर्मूला पता है pi D N upon one thousand. इसको आरपीएम को हम एन से डिनोट करते हैं। तो pi D N upon one thousand, pi की वैल्यू बाईस बटे सात रखेंगे, डी है फोर्टी चालीस, आरपीएम सेवन हंड्रेड और अपॉन वन थाउजेंड। इसको सॉल्व करने पर 88 मीटर प्रति मिनट आएगा। तो इस प्रकार से हम किसी जॉब का अगर डायमीटर हमें पता हो, आरपीएम पता हो, तो उसकी कटिंग स्पीड की गणना हम कर सकते हैं। कटिंग स्पीड का चुनाव। कटिंग स्पीड का चुनाव करते समय हमें निम्न बातों का ध्यान रखना होता है। सबसे पहला है काटे जाने वाली मटेरियल का प्रकार। अगर हार्ड मेटल है तो हम कटिंग स्पीड कम रखेंगे, अगर सॉफ्ट मेटल है तो उसके लिए कटिंग स्पीड हम ज़्यादा रख सकते हैं। टूल नेक्स्ट है सेकंड टूल मटेरियल। जैसे कि हम हाई कार्बन स्टील या हाई का हाई स्पीड स्टील का प्रयोग करते समय कटिंग स्पीड को कम रखते हैं और कार्बाइड टूल्स का प्रयोग करते समय कटिंग स्पीड को ज़्यादा रखते हैं, क्योंकि कार्बाइड टिप टूल्स जो होते हैं वो कटिंग हाई कटिंग स्पीड के लिए प्रयोग किए जाते हैं। तो टूल का मटेरियल भी कटिंग स्पीड के चुनाव पे हम ध्यान रखते हैं कि कैसा टूल का मटेरियल है, उसके हिसाब से हम कटिंग स्पीड को रखते हैं। थर्ड है जॉब का व्यास। ज़्यादा डायमीटर वाले व्यास के लिए कटिंग स्पीड को कम रखते हैं और कम डायमीटर वाले व्यास के लिए कटिंग स्पीड को अधिक रख सकते हैं।
फोर्थ नंबर है कट की गहराई। कट की गहराई का मतलब है कि हम कितना गहरा कट लगा रहे हैं, एक बार में कितना गहरा कट लगा रहे हैं। तो अगर ज़्यादा हमें कट लगाना है, गहरा कट लगाना है तो कटिंग स्पीड को कम रखना होगा, क्योंकि अगर अधिक गहरा कट लगाएँगे और कटिंग स्पीड ज़्यादा रखेंगे तो टूल ख़राब हो जाएगा। तो इस वजह से अधिक गहरे कट लगाने के लिए कटिंग स्पीड को कम रखते हैं और अगर पतले कट लगाने हैं, छोटा कट लगाना है तो कटिंग स्पीड को अधिक रखते हैं। फिफ्थ है मशीन की स्थिति। मशीन की स्थिति, मशीन अगर नई है तो कटिंग स्पीड ज़्यादा रख सकते हैं, अगर पुरानी मशीन है तो उसको हम ज़्यादा स्पीड पर नहीं चलाते हैं। सिक्स नंबर है फीड के, फीड की दर। फीड, फीड की दर से भी कटिंग स्पीड चुनाव, कटिंग स्पीड का चुनाव करते समय हमें फीड, फीड की दर को भी ध्यान रखना होता है, क्योंकि अगर फीड ज़्यादा है तो कटिंग स्पीड हम कम रखेंगे, अगर फीड कम है तो कटिंग स्पीड अधिक रख सकते हैं। सेवेंथ नंबर है कूलेंट का प्रयोग। जब हम कोई भी मशीन पे ऑपरेशन कर रहे होते हैं, कटिंग ऑपरेशन, तो हमें कूलेंट की आवश्यकता होती है। अगर हम कूलेंट का प्रयोग कर रहे हैं तो हम अधिक स्पीड पर जॉब को कटिंग कर सकते हैं, जॉब को अधिक स्पीड पर घुमा सकते हैं, लेकिन अगर कूलेंट का प्रयोग नहीं कर रहे हैं तो जॉब को स्पीड कम रखते हैं, यानी कि कटिंग स्पीड कम रखते हैं। यहाँ पर जॉब की स्पीड से मतलब है कटिंग स्पीड हम कम रखेंगे, जितनी स्पीड से कटिंग करनी है। तो कटिंग स्पीड कूलेंट का प्रयोग करते समय अधिक तथा अगर आप कूलेंट का प्रयोग नहीं कर रहे हैं तो कम रखते हैं। एट्थ नंबर है ऑपरेशन के प्रकार। किस टाइप का ऑपरेशन हम कर रहे हैं उसके हिसाब से कटिंग स्पीड का चुनाव किया जाता है, जैसे कि turning, facing, drilling, step turning, taper turning, इनमें कटिंग स्पीड अधिक रख सकते हैं। नर्लिंग में हम कटिंग स्पीड को कम रखते हैं और थ्रेडिंग में कटिंग स्पीड को कम रखते हैं। मशीन की मोटर की हार्स पावर। मशीन के मोटर की हॉर्स पावर का मतलब है कि अगर आपकी मशीन की मोटर ज़्यादा हॉर्स, हॉर्स पावर की है तो आप कटिंग स्पीड अधिक रख सकते हैं, अगर कम हॉर्स पावर की है तो कटिंग स्पीड को कम रखेंगे। सरफेस फिनिश का प्रकार, कैसी सरफेस फिनिश हमें चाहिए इसके हिसाब से भी हम कटिंग स्पीड का चुनाव करते हैं। अगर फिनिश सरफेस चाहिए तो कटिंग स्पीड ज़्यादा रखेंगे, अगर रफ सरफेस चाहिए तो कटिंग स्पीड को कम रखेंगे। फीड, जॉब के एक चक्कर में टूल जितनी दूरी तय करता है उसे फीड कहते हैं। चित्र में दिखाया गया है, ये जॉब है, इसके एक चक्कर पूरा करने में टूल जितनी दूरी तय करेगा उसे हम फीड कहते हैं। यह तीन प्रकार की होती है, पहला लॉन्गिट्यूडनल फीड, दूसरा क्रॉस फीड, तीसरा एंगुलर फीड। तीन प्रकार की होती है तथा फीड का, फीड की जो यूनिट होती है वो हम मिलीमीटर प्रति चक्कर से लिखते हैं। फीड की यूनिट मिलीमीटर प्रति चक्कर होती है। यह तीन प्रकार की होती है, लॉन्गिट्यूडनल, क्रॉस फीड और एंगुलर फीड। लॉन्गिट्यूडनल फीड का मतलब है जब टूल, ये टूल दिखाया गया है चित्र में और ये जॉब है, वर्कपीस यानी कि जॉब, ये वर्कपीस है एंड ये टूल है। तो जब टूल बेड के समांतर चलता है तो उसे हम लॉन्गिट्यूडनल फीड बोलते हैं। बेड के समांतर, जैसे ये बेड के समांतर चल रहा है, अगर इधर को कटिंग कर रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल टर्निंग, टर्निंग में हम बेड के समांतर कटिंग करते हैं, तो ये हो गया लॉन्गिट्यूडनल फीड। सेकंड है क्रॉस फीड। क्रॉस फीड में टूल बेड के समांतर ना होकर के उसके परपेंडिकुलर यानी कि लंबवत चलता है। जैसे कि टूल इस डायरेक्शन में चलेगा बेड के लंबवत, तो ये हो गया लॉन्गिट क्रॉस फीड। क्रॉस फीड का एग्जाम्पल आप दे सकते हैं फेसिंग, फेसिंग ऑपरेशन। थर्ड है एंगुलर फीड। एंगुलर फीड का मतलब है या ना वो लॉन्गिट्यूडनल चल रहा है ना वो परपेंडिकुलर चल रहा है। जब भी टूल किसी एंगल पे चल रहा होगा तो उसे एंगुलर फीड बोलेंगे। जैसे for example taper turning, taper turning में टूल एंगुलर मूवमेंट करता है, वो सीधा स्ट्रेट नहीं चलता है। तो ये तीन प्रकार हो गए फीड के। फीड को हम इस फॉर्मूले के द्वारा दर्शा सकते हैं। फीड बराबर कट की लंबाई, कितना लंबा हमें कट लगाना है, गुणे कट की संख्या बटे टर्निंग समय गुणे आरपीएम। जितना जॉब, जितना लंबा जॉब है, जितना हमें कट लगाना है उसकी लेंथ रखेंगे यहाँ पे। कट की संख्या, कितने कट में हम उसको रिमूव कर रहे हैं, कितने कट में उसको हम फिनिशिंग ला रहे हैं। टर्निंग समय, कितना टाइम लग रहा है हमें फिनिशिंग लेने में या हमें उस ऑपरेशन को कंप्लीट करने में, गुणे आरपीएम, मशीन कितने आरपीएम से घूम रही है। तो फीड की, फीड को डिफाइन करने के लिए हमें एक फार्मूला दिया गया, कट की लंबाई गुणे कट की संख्या बटे टर्निंग समय गुणे आरपीएम, और इसकी यूनिट होती है मीटर प्रति चक्कर। तो इस तरह से हम फीड ज्ञात कर सकते हैं। फीड की गणना किस प्रकार करते हैं? एक 300 मिलीमीटर लंबी 50 मिलीमीटर व्यास की जॉब को एक पूरा कट लगाने में 4 मिनट का समय लगता है। डायामीटर लंबाई दे दी गई है जॉब की 300 mm, 50 mm व्यास है यानी कि डी 50 है। टर्निंग टाइम दे दिया गया है 4 मिनट। मटेरियल की कटिंग स्पीड दे दी गई है, cutting speed C S 20 metre प्रति मिनट, और स्पिंडल का आरपीएम दे दिया गया है 200 चक्कर प्रति मिनट।
इतनी चीज़ें हमें इसमें ज्ञात हैं। अब हमें फीड ज्ञात करनी है। पूरा कट लगाने में कितनी फीड निकालेंगे हम, तो इसका फॉर्मूला है जॉब की लंबाई गुणे कट की संख्या बटे समय गुणे चक्कर प्रति मिनट। तो इसके लिए हम यहाँ लिखेंगे जॉब की लंबाई दे दी गई है 300 है। एक पूरा कट लगाने में लिखा है जॉब को एक बार पूरा कट लगाने में, यानी कि कट कितना है, नंबर ऑफ कट वन है। यहाँ पर समय लग रहा है फोर मिनट और आरपीएम है मशीन का 200। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व करके यहाँ पर फीड को ज्ञात कर लेंगे। तो फीड आ जाएगा point three seven five millimetre प्रति चक्कर। इस तरह से हम फीड को ज्ञात कर सकते हैं। फीड निर्धारण करने वाले फैक्टर, फीड को हम निर्धारित करते समय किन फैक्टरों का ध्यान रखते हैं? तो पहला है जॉब की सतह पर फिनिश का प्रकार, कैसी फिनिश हमें लानी है, रफ फिनिश या फिनिश जॉब चाहिए हमें। तो अगर जॉब की सतह हमें फिनिश सतह चाहिए तो उसके लिए हम फीड को स्पीड अधिक रखेंगे, फीड कम रखेंगे। और अगर हमें रफ सरफेस चाहिए तो उसके लिए हम स्पीड कम रखते हैं, फीड फीड ज़्यादा रखते हैं। सेकंड है टूल की पकड़। टूल किस प्रकार से हम टूल की पकड़ मजबूत है तो फीड को हम कम रख अधिक रखेंगे, और टूल की पकड़ मजबूत नहीं है तो फीड को जो है इस कम रखेंगे। कूलेंट का प्रयोग, नेक्स्ट है कूलेंट का प्रयोग। अगर आप कूलेंट प्रयोग कर रहे हैं तो फीड अधिक रखेंगे, कूलेंट प्रयोग नहीं कर रहे हैं तो फीड कम रखेंगे। फोर्थ है टूल की ज्योमेट्री। टूल की ज्योमेट्री कैसी है, टूल अगर उस टूल की जो एजेस हैं उसका एंगल सही है, वो सही ग्राइंड हुआ है तो फीड अधिक रखेंगे। अगर वो सही ग्राइंड नहीं है, उसकी ज्योमेट्री सही नहीं है तो हम उसको फीड को कम रखते हैं। नेक्स्ट, कट की गहराई। कट की गहराई को हम किस प्रकार ज्ञात करते हैं? कट की गहराई जॉब से टूल को स्पर्श कराने के बाद क्रॉस स्लाइड द्वारा टूल जितना आगे बढ़ाया जाता है उसे कट की गहराई कहते हैं। यहाँ पर दर्शाया गया है चित्र में, ये जॉब है यानी कि वर्क पीस है, इसको टूल से हमने टच करवाया, उसके बाद में हम कितना टूल को आगे बढ़ाते हैं। जॉब से टूल को स्पर्श कराने के बाद टूल को जितना आगे बढ़ाया जाता है उसे क्रॉस स्लाइड द्वारा, क्रॉस स्लाइड से हम जब टूल को आगे बढ़ाते हैं तो ये इस डायरेक्शन में ऐसे आगे बढ़ता है, तो इसे हम कहते हैं कट की गहराई। कट की गहराई को ज्ञात करने के लिए इस फॉर्मूले का प्रयोग करते हैं। कट की गहराई बराबर होता है capital D minus small D upon two. Capital D क्या है यहाँ पर? कैपिटल डी जॉब का फुल डायमीटर है। जैसे कि पहले जॉब ऐसा था, ये चक में जॉब बंधा हुआ है, ये जॉब है, और हमने यहाँ से टूल को टच कराया। टूल जितना हम इसको आगे बढ़ाएंगे ये कट की गहराई हुई। तो अगर हमने टर्निंग की तो ये कुछ इस प्रकार से इसको कटिंग करने के बाद इस ये कुछ इस प्रकार से बन गया। तो कैपिटल डी वो डाया है जो टर्निंग के पहले का डाया है, हमने टर्निंग नहीं की, उसके पहले जो डायामीटर था उसको हम कैपिटल डी लिखते हैं। कट लगाने से पूर्व का व्यास तथा स्मॉल डी कट लगाने के बाद जो व्यास बचता है उसे हम स्मॉल डी से डिनोट करते हैं। तो कट की गहराई को निम्न सूत्र के द्वारा दर्शा सकते हैं, कैपिटल डी यानी कि कट लगाने से पूर्व का job minus small D cut लगाने के बाद का जॉब का व्यास बटे दो। इस प्रकार से हम कट की गहराई ज्ञात कर सकते हैं। दो, दो से डिवाइड इसलिए किया गया है, कैपिटल डी को हम स्मॉल डी से डिवाइड करेंगे, माइनस करेंगे तो हमें ये टोटल डिस्टेंस आ जाएगी, क्योंकि जॉब घूम रहा है तो वो दोनों साइड कटिंग करता है, तो वो कट की गहराई तो हम कट तो एक ही साइड लगाते हैं, वो काटता दोनों साइड है, इस वजह से हम इसको दो से डिवाइड कर देते हैं जिससे कि कट की गहराई हमें ज्ञात हो सके। तो ये हो गया कट की गहराई। कट की गहराई की गणना किस प्रकार करते हैं? यदि किसी जॉब का व्यास 60 mm है और कट लगाने के पश्चात उसका व्यास 50 मिलीमीटर बचता है, पहले व्यास जो दिया है हमारे पास कैपिटल डी 60 है, कट लगाने के बाद स्मॉल डी जो बचा, कट लगाने के बाद का व्यास वो 50 mm है, तो कट की गहराई किस प्रकार ज्ञात करेंगे? कट की गहराई ज्ञात करने का फॉर्मूला हमें पता है, हम यहाँ पे वैल्यूज़ रखेंगे 60 माइनस फिफ्टी बाई टू, तो इस प्रकार हम इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा 5 मिलीमीटर। तो कट की गहराई हम इस फॉर्मूले से ज्ञात कर सकते हैं। कट की गहराई को नियंत्रित करने वाले फैक्टर। कट की गहराई नियंत्रित करने के लिए निम्न फैक्टर्स हैं। फर्स्ट है कट्टी काटी जाने वाली धातु, किस प्रकार की धातु को हम काटना है हमें। अगर हार्ड मेटल है तो उसमें हम ज़्यादा गहरा कट नहीं लगाते हैं क्योंकि टूल की धार खराब हो जाती है, और अगर सॉफ्ट मेटल है तो गहरा कट लगा सकते हैं। काटे जाने वाली धातु पर कट की गहराई निर्भर करती है। सेकंड है कटिंग, कटिंग टूल का मटेरियल। कटिंग टूल का मटेरियल, कटिंग टूल किस धातु का है? अगर कार्बाइड टिप टूल्स हम प्रयोग करते हैं जो कि हाई स्पीड पर कार्य करने के लिए प्रयोग किए जाते हैं और ये बहुत हार्ड होते हैं, इनसे हम ज़्यादा हार्ड मेटल को भी कटिंग कर सकते हैं। तो अगर कार्बाइड टिप्स या हार्ड कटिंग टूल हार्ड है तो उससे हम आ, कटिंग कट की गहराई ज़्यादा रख सकते हैं, ज़्यादा गहरा कट लगा सकते हैं। अगर हाई स्पीड स्टील या हाई कार्बन स्टील का टूल हम प्रयोग कर रहे हैं तो उसके लिए कट की गहराई ज़्यादा नहीं रखते हैं।
कूलेंट का प्रयोग। कूलेंट का प्रयोग बहुत ज़रूरी है कटिंग करते समय, क्योंकि अब जब भी कटिंग करते हैं अगर कूलेंट का प्रयोग नहीं करते हैं तो टूल गर्म हो जाता है और उसकी धार ख़राब हो जाती है। तो इसलिए कूलेंट का प्रयोग बहुत ही आवश्यक है। अगर आप कूलेंट प्रयोग कर रहे हैं कटिंग करते समय, सभी ऑपरेशन में कभी कूलेंट का प्रयोग हम लोग नहीं करते हैं, लेकिन जब अगर आप कूलेंट का प्रयोग कर रहे हैं तो तब हम कटिंग कट की गहराई को ज़्यादा रख सकते हैं, ज़्यादा गहरा कट लगा सकते हैं। अगर कटिंग कूलेंट का प्रयोग नहीं कर रहे हैं उस समय ज़्यादा गहरा कट नहीं लगाते हैं। स्पीड, फोर्थ नंबर है स्पीड। स्पीड स्पीड का मतलब ये है कि अगर आपका जॉब अधिक स्पीड से घूम रहा है, स्पीड ज़्यादा है, तो हम कूलेंट का सॉरी तब हम कट की गहराई को कम रखते हैं। और अगर हमारी मशीन की स्पीड कम है, टूल सॉरी जॉब जो है कम स्पीड से घूम रहा है, तो कट की गहराई को अधिक रख सकते हैं। फिफ्थ, ऑपरेशन का प्रकार। किस प्रकार का ऑपरेशन कर रहे हैं हम, टर्निंग कर रहे हैं कि स्टेप टर्निंग है, ड्रिलिंग है, कि जो है आपका थ्रेडिंग है, अलग-अलग ऑपरेशंस पे कट की गहराई को निर्भर करती है। जैसे थ्रेडिंग करते समय कट की गहराई कम रखते हैं, टर्निंग करते समय हम रफ टर्निंग में कट की गहराई ज़्यादा रखते हैं और फिनिश टर्निंग में कट की गहराई को कम रखते हैं। सिक्स सिक्स नंबर है मशीन की दशा। अगर मशीन आपकी पुरानी है या पहले की मशीन है तो उसके लिए ज़्यादा हम गहरा कट नहीं लगाते हैं, और अगर मशीन नई है, अगर उसकी स्थिति अच्छी है तो हम गहरा कट लगा सकते हैं। सेवेंथ नंबर है मशीन की क्षमता। मशीन की क्षमता यानी कि उसकी हॉर्स पावर कितनी है। अगर उसकी हॉर्स पावर अच्छी होगी तो गहरा कट लगा सकते हैं, अगर नहीं अच्छी है तो गहरा कट नहीं लगाते हैं। टूल की असफलता के कारण, टूल की असफलता के कारण निम्न है। काटे जाने वाली मटेरियल के अनुसार टूल मटेरियल का ना होना। जैसे कि काटे जाने वाला जो मटेरियल हम प्रयोग कर रहे हैं उसके अनुसार टूल का मटेरियल ना होना। हर धातु के लिए जो है टूल अलग-अलग लिस्ट बनी हुई है, हर धातु के लिए अलग-अलग टूल हम प्रयोग करते हैं। जैसे कि सॉफ्ट, अगर सॉफ्ट मेटल है तो उसके लिए हम high carbon steel, high speed steel, और अगर हार्ड मेटल है तो उसके लिए हम हाई कोबाल्ट बिट का प्रयोग करते हैं। कार्बाइड टिप का टूल्स का प्रयोग करते हैं। कार्बाइड टिप टूल्स को हार्ड मेटल की कटिंग के लिए किया जाता है प्रयोग। तो अगर काटे जाने वाली धातु कटिंग के इस हिसाब से कटिंग टूल नहीं होगा तो टूल हमारा जल्दी ख़राब हो जाएगा। टूल की असफलता यानी कि टूल का जल्दी ख़राब हो जाना। तो काटे जाने वाले मटेरियल के अनुसार कटिंग टूल के मटेरियल का होना बहुत ही आवश्यक है। सेकंड है कटिंग स्पीड।
कटिंग स्पीड भी बहुत मायने रखती है जब टूल को लंबे समय तक चलाने के लिए, क्योंकि अगर हम अधिक कटिंग स्पीड पे ज़्यादा गहरा कट लगा देते हैं तो टूल जल्दी ख़राब हो जाता है। तो इसलिए हमें कटिंग स्पीड भी कम रखना चाहिए, एक लिमिटेड कटिंग स्पीड रखते हैं तो उससे हमारी जो है टूल जल्दी ख़राब नहीं होता है। अधिक फीड, ज़्यादा फीड बढ़ा देने से भी टूल जल्दी ख़राब हो जाता है। फीड को नियंत्रित करना बहुत ही आवश्यक है। फीड अगर कम रखेंगे तो टूल जल्दी ख़राब नहीं होता है। फोर्थ है टूल की गलत सेटिंग। अगर टूल सही सेट नहीं हुआ होगा तब भी टूल जल्दी ख़राब हो जाएगा। अगर टूल को प्रॉपर सही से सेट नहीं किया गया है तो टूल की धार जल्दी ख़राब हो जाएगी। इस वजह से टूल को हम सही से सेट करते हैं। फिफ्थ नंबर, कूलेंट का प्रयोग। कूलेंट का गलत प्रयोग। कभी-कभी कूलेंट को प्रयोग नहीं करते हैं तो इस वजह से भी टूल ख़राब हो जाते हैं और हर मटेरियल के हिसाब से हम कभी कूलेंट को ना प्रयोग करते हैं तो इस हिसाब से कूलेंट का प्रयोग नहीं अगर कर रहे हैं तो टूल ख़राब हो जाते हैं। इस वजह से कूलेंट का सही प्रयोग करना बहुत ही आवश्यक है। सिक्स नंबर है टूल का सही ग्राइंड ना होना। जब भी हम कटिंग ऑपरेशन करते हैं, कटिंग मशीन, मशीनिंग में, मशीनिंग ऑपरेशन करते हैं तो टूल को पहले हम टूल को ग्राइंड कर लेते हैं। तो अगर टूल सही ग्राइंड नहीं हुआ होता तो उसकी धार जल्दी ख़राब हो जाती है। उस टूल की ज्योमेट्री होती है, उसको हर एंगल होते हैं, प्रॉपर ग्राइंड होना बहुत ही आवश्यक है। तो उसको सही अगर ग्राइंड नहीं होगा तो टूल की धार जल्दी चली जाएगी, बार-बार हमें धार लगानी पड़ेगी। सेवेंथ नंबर, जॉब या टूल में अधिक कंपन होना। अगर जॉब सही सेट नहीं किया है चक में तो वो वाइब्रेट, वाइब्रेट होगा, या बहुत अधिक स्पीड पे चला दिया है या लंबा जॉब ले लिया है, तो इस, इस हिसाब से कटिंग टूल का अधिक कंपन, आ, कंपन, कटिंग टूल भी अगर सही सेट नहीं तो कंपन अधिक होता है, तो वो भी, इससे भी टूल ख़राब हो जाते हैं। नेक्स्ट है कट, अधिक गहरा कट लगा देना। ज़्यादा गहरे कट लगाने से जल्दी टूल ख़राब हो सकते हैं। मशीनिंग समय, किसी जॉब के लिए लेथ मशीन पर मशीनिंग समय की गणना उसके तब ज्ञात की जाती है जब हमें जॉब की लंबाई, स्पीड और फीड मालूम हो। तो मशीनिंग समय को हम निम्न फॉर्मूले से ज्ञात करते हैं। जॉब की टर्निंग लंबाई गुणे कट की संख्या बटे चक्कर प्रति मिनट गुणे फीड प्रति चक्कर। तो आरपीएम अगर यहाँ से निकालना होगा हमें, आरपीएम निकालेंगे तो कटिंग स्पीड, आरपीएम निकालने का फॉर्मूला अलग है, कटिंग स्पीड गुणे एक हज़ार बटे पाई इंटू डी, ये होता है मीट्रिक प्रणाली में, मीट्रिक के लिए। और ब्रिटिश प्रणाली में कटिंग स्पीड, आरपीएम निकालने का ये फॉर्मूला है, कटिंग स्पीड गुणे बारह बटे पाई इंटू डी। तो इस तरह से हम यहाँ से आरपीएम ज्ञात कर सकते हैं। तो मशीनिंग समय ज्ञात करने के लिए फॉर्मूला है जॉब की टर्निंग लंबाई गुणे कट की संख्या बटे चक्कर प्रति मिनट, कितने मिनट, कितने चक्कर प्रति मिनट लग रहा है, यानी कि आरपीएम गुणे फीड प्रति चक्कर। इस फॉर्मूले से हम मशीनिंग समय ज्ञात कर सकते हैं।
एक क्वेश्चन दिया हुआ है 400 मिलीमीटर लंबी 50 मिलीमीटर व्यास की जॉब को एक पूरा कट लगाने के लिए कितना समय लगेगा जबकि कटिंग स्पीड 30 मिलीमीटर प्रति मिनट और फीड 0.5 है। तो इस फॉर्मूले में हम यहाँ पर सारी वैल्यूज़ को पुट करेंगे। जॉब की टर्निंग कटिंग स्पीड 30 दिया है, थाउजेंड आरपीएम दिया है, पाई की वैल्यू बाईस बटे सात है और पचास ये डायामीटर है। तो इसको सॉल्व करके यहाँ से हम आरपीएम ज्ञात कर लेंगे। हमें आरपीएम ज्ञात हो गया है, अब इसकी वैल्यू हम इसमें पुट कर देंगे। तो जॉब का डायामीटर चाल, टर्निंग लंबाई चालीस, चार सौ मिलीमीटर है, कट की संख्या into one, ten into eleven upon ये, इसको पुट करने पर हमारा चार मिनट ग्यारह सेकंड आ जाएगा मशीनिंग समय मिनट में। विभिन्न धातुओं के लिए कटिंग स्पीड, कार्बाइड टिप टूल के लिए कटिंग स्पीड रखते हैं जो, वो देखिए यहाँ पर। यहाँ पर अगर हमें फ्री मशीनिंग स्टील करनी है तो हैवी कट लगाने के लिए कटिंग स्पीड 122 रखते हैं, फिनिश कट के लिए 205 रखते हैं तथा फीट 400 और फिनिश कट के लिए 675। ऐसे ही लो कार्बन स्टील के लिए कटिंग स्पीड हैवी कट के लिए 106 और फिनिश कट के लिए 190 लगते हैं। इस प्रकार free low carbon steel, medium carbon steel, high carbon steel, cast iron, brass alloy, aluminium, plastic, इन मटेरियल की अगर हमें मशीनिंग करनी है, हम कार्बाइड टिप टूल से इनकी मशीनिंग जब करते हैं तो इसके लिए अलग-अलग मशीन कटिंग स्पीड तथा फीड की वैल्यूज़ दी हुई है। इसके हिसाब से, इस टेबल के हिसाब से हम इसको रखते हैं। जैसे कि लो कार्बन स्टील के लिए 106 रखते हैं हैवी कट में कटिंग स्पीड तथा फिनिश कट में 190 रखते हैं। मीडियम कार्बन स्टील के लिए फिर हैवी कट में कटिंग स्पीड इक्यान नाइन्टी वन पॉइंट फोर और फिनिश कट में कटिंग स्पीड nine one hundred fifty two point four रखते हैं। हाई कास्ट आयरन के लिए sixty eight point six, brass and bronze के लिए one seventy five point three, aluminium के लिए seventy six point two and plastics के लिए 61 ये कटिंग हम रखते हैं स्पीड, कटिंग स्पीड। इस प्रकार इस टेबल से हम अलग-अलग धातुओं की मशीनिंग करते समय कितना कटिंग स्पीड रखना है ये हम ज्ञात कर लेते हैं और उसके हिसाब से ही कटिंग, कटिंग स्पीड को रखते हैं। आज, आज मैंने आप लोगों को पर, परिचय में कटिंग स्पीड, कटिंग स्पीड का चुनाव, फीड, फीड निर्धारित करने वाले फैक्टर, कट की गहराई, टूल की असफलता के कारण मशीनिंग समय तथा विभिन्न धातुओं के लिए कटिंग स्पीड के बारे में प्रशिक्षण प्रदान किया। यह यह प्रशिक्षण Nimi's e book of turner theory तथा basic turner theory Raj and Raj and Ranjit से लिया गया है।
या आज मैंने आप लोग को कटिंग स्पीड, फीड तथा डेप्थ ऑफ कट पर प्रशिक्षण प्रदान किया है। आशा करती हूँ कि यह प्रशिक्षण आपके भविष्य हेतु मददगार होगा। धन्यवाद।